हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे performance appraisal of teacher. See, इससे पहले हम लोगों ने curriculum के अप्रेजल के बारे में बात की थी। अभी हम परफॉर्मेंस अप्रेजल की अगर बात करें तो <clears throat> ये बेसिकली एक सिस्टमैटिक प्रोसेस होता है जिसमें हम टीचर की परफॉर्मेंस, कि वो कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, किस तरह से वो इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं एंड स्कूल कम्युनिटी में उनका क्या योगदान है, हर एक चीज़ को असेस करते हैं। ठीक है, so it's a systematic process that involves the assessment and evaluation of teachers job performance, instructional effectiveness and contribution to the school community. School community में उनका क्या योगदान है। देखो, अ, अगर मैं बात करूँ टीचर अप्रेजल के बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। ठीक है, जैसे सबसे पहले तो अगर टीचर अच्छा काम करे तो हम उसको मोटिवेट करेंगे ताकि वो और अच्छा करे। ठीक है, जहाँ पे हमें लगेगा कि इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है हम फीडबैक देंगे ताकि इम्प्रूवमेंट हो एंड ऑब्वियसली उससे प्रोफेशनल डेवलपमेंट भी होगी टीचर की। मतलब आप सोचो ना, एक टीचर अगर अच्छा करता रहे करता रहे तो ऐसी तो कोई चीज़ नहीं है जो उसको रोक ले। ठीक है, तो यहाँ पे फीडबैक मिलेगा ताकि इम्प्रूवमेंट हो, प्रोफेशनल डेवलपमेंट हो, पर्सनल डिसीजंस लेने के लिए एंड अकाउंटेबिलिटी की क्या सही है क्या गलत है, अगर आपने यहाँ पे ये गलती करी है तो कैसे ठीक कर सकते हैं, हर एक चीज़ के बारे में we can discuss but after the performance appraisal, जब हम देखें कि क्या, मतलब जब हम देखें कि असेसमेंट कैसे हुआ है क्या है। नाउ जब हम लोग की कंपोनेंट्स की बात करते हैं परफॉर्मेंस अप्रेजल में, सबसे पह-, पहले तो आता है क्लियर क्राइटेरिया एंड स्टैंडर्ड। मतलब आपको अपने टीचर्स के साथ बहुत क्लियर होना पड़ेगा कि आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस है। अब टीचर का काम आपने बोला पढ़ाना है, उसके बाद आपने छह एक्टिविटी एक्स्ट्रा ऐड कर दी जो कि टीचर ने ढंग से नहीं करी क्योंकि आपने कम्युनिकेट नहीं किया था, तो वो फिर आपका फॉल्ट है। बट अगर आपने बोला है कि ये टास्क होने हैं एंड बिल्कुल वैलिड बनते हैं और तब टीचर ने नहीं किया तो they will be accountable for that, है ना। तो वो वाला पॉइंट भी आपको क्लियर हो गया होगा, अकाउंटेबल वाला। तो यहाँ पे एक क्लियर क्राइटेरिया और स्टैंडर्ड सेट कीजिए कि हम चाहते हैं कि टीचर्स ये चीज़ें फॉलो करें, ये क्राइटेरिया फॉलो हो, ये स्टैंडर्ड रहे। ठीक है, establish clear specific criteria and standard जो ये आउटलाइन करता है कि टीचर से हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं एंड किस तरह का प्रोफेशनल कंडक्ट, मतलब हम क्या चाहते हैं। जैसे कुछ स्कूल्स में बहुत, जहाँ पे पहले इंग्लिश इतना, आजकल तो हर कोई मोस्टली इंग्लिश में करता ही है, मोस्ट ऑफ द स्कूल्स की बात कर रही हूँ मैं। सो वहाँ पे, अ, तू नहीं बोल सकते आप बच्चों को। देखो तू तो वैसे भी कितना सुनने में अजीब लगता है ना, हम किसी को भी बोले तो, बट कई लोग बोल देते हैं। तो यही है कि आपको एक कंडक्ट बताना है कि क्या एक्सपेक्टेड है, क्या आप चाहते हो कि टीचर्स फॉलो करें, क्लासरूम में आप क्या एक्सपेक्टेशंस रखते हो टीचर से एंड स्कूल के प्रति आप उनकी क्या एक्सपेक्टेशंस रखते हो, ये सब आप पहले ही क्लियर कर लोगे तो बाद में ऑटोमेटिकली टीचर उस चीज़ को ध्यान रखेंगे। सेल्फ असेसमेंट, आप टीचर्स को कहिए कि आप सेल्फ असेसमेंट कीजिए, मतलब जैसे ही आपको मौका मिलता है आप देखिए कि आपकी क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है, अपने गोल्स के बारे में, अपने एरियाज फॉर इम्प्रूवमेंट को देखिए, इन सब चीज़ों पे फोकस कीजिए, ठीक है। Teacher should have the opportunity कि वो अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस पे फोकस करे, गोल सेट करे एंड आइडेंटिफाई करे एरिया फॉर इम्प्रूवमेंट की कहाँ कहाँ पे वर्क हो सकता है। फिर है classroom observation. Conduct classroom observation by trained administrator और peers to assess teaching practices, classroom management, student engagement and the implementation of instructional strategies. फिर आप देखिए कि क्लासरूम में टीचर्स कैसे पढ़ा रहे हैं, ठीक है। जो भी ट्रेंड एडमिनिस्ट्रेटर हो, अब जो क्लासरूम ऑब्जर्वेशन करने जाए ऑब्वियसली वो भी उतनी नॉलेज रखें, उनके पास हो। ऐसा ना हो आप किसी एक ऐसे पर्सन को भेज दें जिसको पता ही ना हो कि पढ़ाया कैसे जा रहा है या क्या हो रहा है। तो क्लासरूम ऑब्जर्वेशन कंडक्ट कीजिए पीयर्स के द्वारा, ताकि हम लोग टीचिंग प्रैक्टिसेस को एसेस कर सकें कि किस तरह से हो रही है, क्लासरूम मैनेजमेंट को देख सके, स्टूडेंट एंगेजमेंट को समझ सके एंड इंस्ट्रक्शनल स्ट्रैटेजीज, पढ़ाने के तरीके को हम लोग इम्प्लीमेंट कर सके। That we need to focus upon, right. फिर आते हैं स्टूडेंट असेसमेंट पर। एक तरीका और होता है, देखो हमेशा बच्चों के काम में दिख जाएगा कि टीचर कैसा पढ़ा रहे हैं। अगर तीन चार बच्चे अलग खराब परफॉर्म करें that is a different thing, ठीक है। But if you are saying कि अगर majority of the class is producing good result और if they are producing the you know positive results, positive मतलब किसी भी वे में, ऐसा नहीं कि मार्क्स के बेसिस पर, बट आपको लग रहा है कि बच्चों के बिहेवियर में चेंजेस आए हैं, बच्चों का you know critical thinking, problem solving skills develop हुए हैं, तो कहीं ना कहीं इन सब बेसिस पर आप ये बता पाओगे कि टीचर ने कैसा पढ़ाया या टीचर ने किन स्किल्स पर काम करा बच्चों के साथ, ठीक है। उसके बाद आते हैं पीयर रिव्यू पे। Implement peer review process where experienced teacher observe and provide feedback to their colleagues. आप क्या करेंगे, पीयर रिव्यू प्रोसेस को इम्प्लीमेंट करेंगे, मतलब कि जो भी टीचर के फ्रेंड होंगे या उनके साथ होंगे, कलीग्स होंगे, वो जाके टीचर को ऑब्जर्व करेंगे। <clears throat> Suppose I am a science teacher and if I go to another science teacher's class और मे बी सोशल स्टडीज क्लास, तो वो तो मुझे समझ में आ ही जाएगी, तो वहाँ पे जाके मैं ये बता सकती हूँ कि कहाँ पे मुझे लूप होल लगा। अब यही बात है कि ये थोड़ा कंस्ट्रक्टिव होना चाहिए, ये नहीं कि तुम तो बहुत खराब पढ़ा रहे हो, नहीं, it should be very constructive कि जो पर्सन रिव्यू करवा रहा है उसको भी अच्छा लगे कि मैंने अपने फ्रेंड को बोला या अपने कलीग को बोला एंड उसने जो रिव्यू करा मैं इस पर काम करूँगा, है ना। टीचर्स अपने पोर्टफोलियो को कंपाइल करें, ये भी ज़रूरी है, मतलब कि they may compile portfolio that include evidence of their teaching effectiveness. वो अपने पोर्टफोलियो को कंपाइल करें जिसमें उनकी टीचिंग कितनी इफेक्टिवनेस नहीं रही है, क्या रिजल्ट रहा है, लेसन प्लान्स, इन सब चीज़ों को वो इसमें इनकॉर्पोरेट करें, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है।
ठीक है। फिर आते हैं प्रोफेशनल डेवलपमेंट पर। Connect performance appraisal to professional development opportunities. कहीं ना कहीं आप ये बत-, बताइए कि आपका अभी हम लोग you know, uh, you we are analysing and हम असेसमेंट कर रहे हैं, अगर अच्छा रिजल्ट मिलता है तो आगे जाके आपके लिए फ़ायदा होगा, हम आपको दूसरी पोस्ट के लिए या फिर कहीं और आपका या आपकी सैलरी बढ़ेगी, कुछ भी आप ऐसा कह सकते हैं। मतलब कह सकते हैं, मतलब इसके पीछे रीज़न भी होना चाहिए ना कि आप ऐसा कह रहे हैं। तो जब आप परफॉर्मेंस अप्रेजल को प्रोफेशनल डेवलपमेंट अपॉर्चुनिटीज़ के साथ कनेक्ट करते हैं तो टीचर भी बहुत एंथू होते हैं। मतलब they also feel like कि अगर मैं अच्छा काम करूँगा, if I you know if I work properly then maybe it will help me in the future. So identify areas where teacher may need additional training or support to enhance their skills. और प्लस अगर टीचर्स को अपने स्किल्स इंप्रूव करने के लिए कोई भी हेल्प चाहिए तो वो भी हमें करना है। फीडबैक एंड कोचिंग की अगर मैं बात करूं, provide constructive feedback to teacher based on their performance appraisal result. This feedback should be specific, actionable and focused on growth. आप उनको कंस्ट्रक्टिव फीडबैक दीजिए उनकी परफॉर्मेंस के बेसिस पर, ठीक है। एंड ऑब्वियसली फीडबैक ये नहीं होना चाहिए कि तुम तो बहुत ही खराब काम करते हो, क्या काम करते हो, ये नहीं होना चाहिए। फीडबैक में आप उनको बताते हो कि देखो ये हमने एरिया एनालाइज करे हैं एंड हम यहाँ हमें लगता है कि आप वर्क कर सकते हो और यहाँ पे अगर आपको किसी की ज़रूरत है तो you can ask for the help. So ये आपके फीडबैक एंड कोचिंग के अंदर आते हैं। ऑल्सो टीचर्स के बारे में हम लोग बहुत सारे सोर्सेज से डाटा गैदर कर सकते हैं, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटर से, कलीग से, स्टूडेंट से, पेरेंट्स से। अब ऐसा नहीं कि बताइए वो टीचर कैसा पढ़ाते हैं, but you can do a survey kind of thing. And survey में तो कोई mostly they you know they tell जो भी उनको लगता ही है। Obviously it can be subjective, but again ये एक तरीका है जिससे आप डाटा कलेक्ट कर सकते हो अलग-अलग सोर्सेज से। फिर आते हैं रेगुलरिटी पे। Conduct performance appraisal on a regular basis. Performance appraisal करना है लेकिन एक रेगुलर बेसिस पर, ठीक है। टिपिकली एनुअली करना है ताकि ये इंश्योर हो सके कि कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट हो। ये नहीं कि चार साल में एक बार हम देख रहे हैं कि टीचर कैसा पढ़ा रहे हैं, नहीं, हर स्कूल में होना भी चाहिए। इंस्पेक्शन होता है बट टीचर्स को इतने अच्छे से पता होता है कि इंस्पेक्शन होगा कि उस दिन पढ़ाते ही थोड़ा अलग तरीके से है पूरे साल के कंपैरिजन में। तो वो चीज़ नहीं करनी है, तो हमें थोड़ा ध्यान रखना है कि इसमें थोड़े चेंजेस लाए जाएं, ठीक है। लीगल एंड एथिकल कॉन्सिडरेशंस, ये इंश्योर करना परफॉर्मेंस अप्रेजल कंप्लाई कर रहा है लीगल या एथिकल गाइडलाइंस के साथ या नहीं। इसमें हमें ये भी देखना है कि कोई भी हम अपनी पावर का जो भी पर्सन you know check कर रहा है कि टीचर कैसा पढ़ा रहे हैं या जो वर्क कर रहा है परफॉर्मेंस अप्रेजल के लिए, वो अनफेयर ना रहे। मतलब they should be fair with the person जिसका हम लोग, जो भी टीचर जिसके भी लिए भी हम एनालाइज कर रहे हैं, असेसमेंट कर रहे हैं, हमें ध्यान रखना है कि उस, उस टीचर के लिए, उस पर्सन के लिए ये फेयर रहे, ठीक है। Recognition and reward, recognise and reward teachers who consistently perform. देखो जब हम इतना कुछ करते हैं ना कि हम वर्क करना चाहते हैं, इंप्रूव करना चाहते हैं, तो यहाँ पे एक मेन पॉइंट होता है, हमें रिवॉर्ड भी देना है। किसको रिवॉर्ड देना है?
उनको जो आपको लगता है टीचर्स को जो हाई लेवल में अच्छा परफॉर्म करते हैं, who consistently perform at a high level, and इसमें अवार्ड्स हो सकते हैं, बोनसेस हो सकते हैं, एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज हो सकती है, ठीक है। सपोर्ट फॉर स्ट्रगलिंग टीचर्स, आपको आइडेंटिफाई करना है, सॉरी सॉरी फॉर that, आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन से टीचर्स हैं। देखो टीचर्स पढ़ाने में अच्छे हो सकते हैं, बट हो सकता है they are lacking somewhere else, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो खराब टीचर है। हर एक पर्सन अगर टीचर बनता है तो टाइम के साथ they start improving, right. So आपको टीचर्स को आइडेंटिफाई करना है जो कहाँ कहीं पे भी आपको लग रहा है कि जो स्ट्रगल कर रहे होंगे, एंड आप उन्हें एडिशनल सपोर्ट प्रोवाइड करिए, मेंटरिंग करिए और प्रोफेशनल डेवलपमेंट में हेल्प करिए ताकि वो इम्प्रूव कर सके। अपील प्रोसेस, एक फेयर और इम्पार्शियल अपील बताइए जिससे क्या हो, टीचर्स को आप अलाउ करो कि मतलब अगर उन्हें लग रहा है कि जो भी हमने बताया उनके बारे में, जो भी हमने क्रिटिकल जैसे कहना चाहिए अप्रेजल का जो रिजल्ट आया, वो अगर उससे एग्री नहीं कर रहे हैं तो वो अपील कर सकते हैं। कई रीजंस की वजह से हो सकता है कि एक्चुअली में रिजल्ट फ्लॉड हो, मतलब गलत हो या बायस्ड हो। कोई ऐसा पर्सन अप्रेजल में इन्वॉल्व था जो उस टीचर को पसंद नहीं करता था, तो हो सकता है वो टीचर अच्छा हो but due to that personal problem उसने वो खराब कर दिया और रिजल्ट। तो ऐसे में अपील का प्रोसेस भी होना चाहिए, राइट। सो आई होप ये वीडियो आपको क्लियर हुई हो, समझ में आई हो एंड आपको परफॉर्मेंस अप्रेजल ऑफ टीचर का टॉपिक क्लियर हुआ हो। कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा एंड हर वीडियो में मैं ज़रूर याद दिलाती हूँ, playlist चेक करना मत भूलिएगा, because जब आप playlist चेक करेंगे you will find many useful videos जो काफ़ी आपको फ्यूचर में भी हेल्प करेंगी। B.Ed, M.Ed, NET, CTET सबकी अलग-अलग playlist है, सब्जेक्ट और जो कंटेंट है ढूंढने में प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड इन केस कहीं पे भी आपको दिक्कत हो रही है तो मुझे कमेंट करके बताइए। Thank you so much.